हेलो फ्रेंड्स, आज आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ ये जो कूलर है इसको मैं किस तरह से गार्डन में यूज़ करती हूँ, मैं प्लांट लगाती हूँ। मैं ये आपको दिखाऊंगी। तो इसमें हम चाय पीते हैं और इसका जो शेप है मुझे बहुत अच्छा लगा। बहुत पहले मैं लाई थी, हम घर में लेकर आए हैं, मतलब एक बार कहीं गए थे वहाँ पर चाय पिए थे एक रास्ते के साइड में एक चाय की दुकान में से, और ये मुझे बहुत सुंदर दिखा तो घर में हम लेकर आए थे। इसमें मैं लगाने वाली हूँ ये जो कैक्टस है ये प्लांट, और इस प्लांट को लगाने के लिए बहुत बड़े pot की ज़रूरत है नहीं, ये छोटे छोटे pot में हम लगा सकते हैं। ये देखिए कितना छोटा सा एक pot है, दो इंच के pot है, इसमें मैं ये प्लांट लगाई थी। तो ये तीनों को अब एक एक उस kulhad में मैं लगाऊंगी। और इसके लिए जो पॉटिंग मिक्स मैं रेडी कर रही हूँ, ज़्यादा मैंने सैंड और ये पत्तों की खाद हमने ऐड किया है, और साथ में ये थोड़ा सा फंगिसाइड है, ये नीम के, और ये थोड़ा सा मिट्टी भी मैंने लिया है। तो इसको अच्छे से मिक्स करना है। और कैक्टस सेकुलेंट के लिए आ, मैं ज़्यादा सैंड यूज़ करती हूँ उसमें, ठीक है। और मैं कलर करूँगी पहले वो तीनों कूलर को ही मैं रेड कलर करूँगी, उसके बाद ये वाइट कलर है, इससे मैं कुछ लिखूँगी उसके ऊपर, ठीक है। तो पहले जो काम करना है मुझे इसको रेड कलर कर लेना है। और रेड कलर रेड कलर मेरा फेवरेट है, मेरे सभी जो pot है आपको रेड कलर ही दिखाई देता है। और रेड कलर मेरे पास हमेशा मैं रखती हूँ ताकि मैं जब मन चाहे मेरा मैं कलर कर सकती हूँ मेरे pot को। तो सबसे पहले इस तीनों कूलर को ही मैं रेड कलर कर लेती हूँ, ठीक है। तो मैंने तीनों को ही कलर कर लिया है और कलर सूख भी गया है। ये जो बजर का जो ये बर्जर का जो कलर है ना, ये बहुत जल्दी सूख भी जाता है। तो मैंने पानी से मिला के मैं ये कलर करना पड़ता है। और देखिए अब इसके ऊपर इस वाइट कलर से और इस ईयरबड की हेल्प से मैं इसके ऊपर कुछ लिखूँगी, ठीक है। तो देखिए मैंने लिख लिया है और एक हाथ में मेरे कैमरा होता है, एक हाथ से काम करती हूँ, तो जब मैं लिख रही थी वो मैं शेयर नहीं कर पाई फ्रेंड्स। तो मैंने लिख लिया है। अब इसके आ, उसमें मैं लगाऊंगी ये तीनों प्लांट को और ऊपर से कट करके फिर प्लांट को मैं लगाऊंगी, क्योंकि इसका जो शेप है ना मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। ऊपर से कट करके लगाऊंगी तो ज़्यादा सुंदर दिखेगा और ये ग्रो भी हो जाएगा, इसीलिए कट करने के बाद मैं लगाऊंगी। तो देखिए देखिए मैंने तीनों को कट कर लिया है और इसमें मैं लगाऊंगी नीचे से ना ये साफ़ का फंगिसाइड है, ये साफ़ का फंगिसाइड थोड़ा मैं लगा लेती हूँ इसमें। और ये ऐसे भी ये ग्रो हो जाता है, बहुत ही इजी ग्रोइंग प्लांट है। और देखिए मैंने लगा लिया है और इसमें मैं अब प्लांट लगाती हूँ। आपके साथ एक प्लांट को लगाकर मैं आपको दिखाती हूँ, ठीक है। और इसमें कोई होल नहीं है, ठीक है। और मैंने होल किया भी नहीं, बस पॉटिंग मिक्स डाल दिया, अब प्लांट को मैं लगा दूँगी। और इस तरह से जो फेंकने की चीज़ होता है, जो हम यूज़ करने के बाद फेंक देते हैं देते हैं तो ऐसे बहुत टाइप की चीज़ होता है जो हम गार्डन में यूज़ कर सकते हैं। फ्री में हमें देखिए प्लांटर भी, क्यूट सा एक प्लांटर भी, तीनों क्यूट सा प्लांटर भी मिल गया है और ये प्लांट भी है तो मैंने लगा लिया है देखिए आपके साथ। बाकी जो दो प्लांट है वो दोनों प्लांट को भी मैं उस प्लांटर में लगाने के बाद आपको मैं दिखाऊंगी, ठीक है। और मैं कहाँ पे रखती हूँ देखिए, जो विंडो सील है वहाँ पर मैं रखूँगी, यहाँ पर इस साइड में। तो प्लांट को लगाने के बाद लास्ट में आपको वहाँ पर रखने के बाद आपको मैं दिखाती हूँ तीनों को साथ में। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, एक में लिखा है लीव और एक में लव और यहाँ पर लव। तो मैंने ऐसे मुझे मेरे मन में आया कि मैं ये तीनों वर्ड को मैं लिखूँगी तो ज़्यादा सुंदर लगेगा, तो मैंने इसीलिए लिख लिया है। प्लांट को भी लगा दिया है और थोड़ा सा पानी भी मैंने दे दिया है। और यहाँ पर विंडो सिल के ऊपर मेरा और भी कुछ छोटे छोटे प्लांट रहता है, मतलब छोटे छोटे प्लांटर में कुछ सक्यूलेंट कैक्टस रहता है यहाँ पर, ये देखिए। तो बारिश हुई थी इसीलिए मैंने यहाँ पे रखा था, बाद में मैं विंडो सिल के ऊपर मैं रख दूँगी। आपको पता है कि वहाँ पर मेरा ये सब प्लांट रहता है, छोटे छोटे ब्लैक कलर के pot में जो प्लांट है। तो ठीक है फ्रेंड्स, मेरा इस वीडियो से अगर आपको कुछ आइडिया मिला है, मेरा ये प्लांटर क्यूट सा प्लांटर आपको अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना और जो नए हैं मेरे चैनल में प्लीज़ सब्सक्राइब करना। Okay friends, bye.